Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं divya sharma. दोस्तों, शरीर में सिर से पैर तक की नसों की ब्लॉकेज को खोलकर नसों की कमजोरी दूर होती है इस पानी से। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं नसें कमजोर क्यों होती हैं और अगर नसें ब्लॉक हो चुकी हैं तो इससे आपके शरीर को क्या नुकसान हो सकते हैं। इसके साथ साथ ब्लॉक नसों से जुड़ी अनसुने सच के बारे में भी बात करेंगे और अगर आप इन उपयोग को करते हैं तो आपके शरीर की ब्लॉक नसों को खोलने में बहुत मदद मिलेगी। आपको इस वीडियो को देखना बहुत ही जरूरी है क्योंकि नसों के ब्लॉक होने से पहले इसके खराब होने के कारण, संकेत, इलाज तथा साथ में किन लोगों को होती है ब्लॉकेज की परेशानी, इन सभी बातों की जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। और प्लीज अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करिएगा। आजकल लोगों का खान पान इतना बिगड़ गया है कि वो किसी ना किसी बीमारी की चपेट में ही रहते हैं। इनमें से एक समस्या है ब्लॉक नसों की, जो युवाओं में काफी देखने को मिल रही है। पहले ये समस्या साठ से सत्तर वर्ष की उम्र में होती थी, वहीं लोग आजकल तीस से पैंतीस साल की उम्र में ही इस परेशानी को झेल रहे हैं। नसों में ब्लॉकेज की समस्या से करीब साठ परसेंट भारतीय परेशान हैं। करीबन चालीस से पचास परसेंट लोगों की धमनियां कमजोर हैं। वे बीस परसेंट महिलाओं को प्रेगनेंसी के बाद ये समस्या हो जाती है, जिसकी पहचान सही समय पर नहीं हो पाती, जो कुछ समय बाद वेरिकोज वेन का रूप धारण कर लेती है। दरअसल शरीर में खराब कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ने से शरीर में खून का प्रवाह सही से नहीं हो पाता, जिससे टांगों में सूजन व नसों के गुच्छे बनने शुरू हो जाते हैं, जो बाद में ब्लॉकेज का रूप लेने लगते हैं। शरीर में ब्लड सर्कुलेशन सही रखने के लिए धमनियों का मजबूत होना बहुत जरूरी है। इसके बंद होने से ब्लड सर्कुलेशन का कार्य बुरी तरह से प्रभावित होता है। धमनियों में ब्लॉकेज एक दिन में नहीं होती, बल्कि धीरे धीरे बढ़ती ही जाती है और इसका पता तब चलता है जब नसों में ब्लॉकेज हो चुकी होती है। तो आइए जानते हैं दोस्तों कि इन नसों में ब्लॉकेज होने के संकेत के बारे में। दोस्तों, शरीर में किसी भी हिस्से में अगर नस ब्लॉक हो जाती है तो नस ब्लॉक होने के संकेत इस बात पर निर्भर करते हैं कि शरीर के किस हिस्से में नस ब्लॉक हुई है। अगर आपकी पीठ की नस ब्लॉक होती है तो टांगों में दर्द लगातार रहने लगता है, टांगों में, पैरों में सुन्नपन रहने लगता है, टांगों में तेज दर्द फैलने लगता है, पैरों में तेज दर्द महसूस होता है। इसके अलावा खांसने पर या छींकने पर भी दर्द महसूस होता है। गर्दन की नस ब्लॉक होने पर बाजू में तेज दर्द जाता है, बाजू में कमजोरी महसूस होती है। और अगर कंधे की नस ब्लॉक हो जाती है तो बाजू में सुइयां चुभने जैसा एहसास होता है, घुमाने पर दर्द होता है, गर्दन को हिलाने में तकलीफ होती है, मोड़ने में तकलीफ होती है। दोस्तों, अगर आपको नस ब्लॉक होने के संकेत कुछ दिनों से मिल रहे हैं और आप घर के उपाय कर रहे हैं लेकिन आपको फायदा नहीं हो रहा, तो आप अपने डॉक्टर से जरूर मिलें। दोस्तों, आपको बता दिया जाए कि अगर आपकी नसें ब्लॉक हैं तो आपको इससे कौन कौन सी बीमारियां हो सकती हैं।
जिसकी पहली समस्या है कि टांगों में खून के थक्के जमा होने लगते हैं। खून के थक्के जमा होने से शरीर के अंदर बुरा कोलेस्ट्रॉल बढ़ने लगता है, जिससे हार्ट अटैक का खतरा भी बढ़ जाता है। इसके अलावा यह जानना बहुत जरूरी है कि आखिर किन लोगों को होती है ये ब्लॉकेज की समस्या। नस ब्लॉकेज की समस्या तब होती है जब खून संचालित होकर हार्ट तक सही से नहीं पहुंच पाता, जो बाद में गांठों में गुच्छों के रूप में हमारे सामने आता है। यह परेशानी उनको होती है जो ज्यादातर एक ही पोस्चर में बैठते हैं और काम करते रहते हैं। वेरिकोज वेन की परेशानी टांगों में ज्यादा होती है क्योंकि यहाँ पर खून के प्रवाह का भार ज्यादा होता है। दोस्तों, गलत जीवन शैली व एक ही पोस्चर में लगातार बैठे रहने की वजह से नसों में दर्द होना आम सी बात हो चुकी है। साधारण तौर पर नसों में ब्लॉकेज के इलाज के लिए फिजियोथेरेपी व दवाइयां दी जाती हैं। ऐसे में अगर आपको ये कहा जाए कि किचन की कुछ चीजों से आप अपनी ब्लॉकेज को दूर कर सकते हैं तो आप हैरान हो जाएंगे। तो अगर आपको भी नसों की ब्लॉकेज है तो ये नुस्खा आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। इसमें इस्तेमाल होने वाली सभी चीजों का आयुर्वेद में बहुत ही विशेष स्थान है। दोस्तों, सबसे पहले नंबर पर आता है लौकी का जूस। लौकी का आज आपको मैं इस वीडियो में तीन इलाज बताऊंगी। सबसे पहले नंबर पर लौकी का जूस आता है। लौकी का जूस शरीर में से एसिड को दूर करता है, खून में बनने वाले एसिड को बाहर करता है, जो कि हार्ट ब्लॉकेज का सबसे बड़ा कारण है, खून का गाढ़ा होना और खून का गंदा होना। आप एक गिलास लौकी का जूस लीजिए, उसमें एक मुट्ठी पुदीने के भी जूस साथ में निकाल लीजिए। इसका सेवन रोजाना आप खाली पेट कीजिए। ऐसा करने से हार्ट ब्लॉकेज नहीं होगी, खून गाढ़ा नहीं होगा, खून गंदा नहीं होगा। इसके अलावा जो खून के अंदर एसिड जमा हो चुका है वो भी टूटकर बाहर निकल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप लौकी का जूस नहीं पीना चाहते तो आपको एक बहुत आसान सा तरीका बता रही हूँ। दालचीनी ब्लड के सर्कुलेशन को बढ़ाने के लिए, खून को साफ करने के लिए, खून को पतला करने के लिए बहुत फायदेमंद है। अगर आपका खून साफ होगा, पतला होगा तो नसों में ब्लॉकेज नहीं आ सकती, खून के थक्के जमा नहीं हो सकते। तो दालचीनी का इस्तेमाल करने के अलग अलग तरीके हैं। दोस्तों, अगर आपको डायबिटीज नहीं है तो आप इसका सेवन एक बटा चार चम्मच दालचीनी पाउडर ले लीजिए, एक चम्मच शहद मिक्स करके ले कर सकते हैं। अगर आपको डायबिटीज की भी समस्या है तो आपने एक बटा चार चम्मच दालचीनी का लेना है, एक कप पानी में उबालना है और इसे छानकर पी लेना है। इस तरीके से कीजिए। ये दालचीनी खून को पतला करने के साथ साथ खून को साफ करती है, बॉडी को डिटॉक्स करती है। दोस्तों, एक चीज आपको और बताती हूँ, कुछ सीड्स ऐसे हैं, कुछ बीज ऐसे हैं जो कि हमारी बॉडी को क्लीन करने का काम करते हैं, फ्री रेडिकल से हमें बचा कर रखने का काम करते हैं, बॉडी को डिटॉक्स करते हैं, खाने को पचाने का काम भी करते हैं, पाचन तंत्र को दुरुस्त करते हैं। दोस्तों, वो है अलसी। अलसी के अंदर अल्फा लिनोलेनिक एसिड होता है, ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड हमारी हार्ट की मसल्स को मजबूत करता है। अब अलसी का सेवन भी कई तरीकों से किया जा सकता है। अगर आपको पित्त की समस्या है, यानी आपकी बॉडी में गर्मी ज्यादा बनती है, तो आपने अलसी का सेवन रोस्ट कर लीजिए, पाउडर बनाकर दही के साथ सेवन कीजिए। और अगर आपके जोड़ों में दर्द हो रहा है और नसों में भी ब्लॉकेज है, तो आपने इसका सेवन पानी के साथ यानी गुनगुने पानी के साथ आधा चम्मच अलसी पाउडर का सेवन करना है। दोस्तों, अलसी का सेवन बहुत सारे रोगों को दूर करने के लिए किया जाता है। घुटनों की ग्रीस को दोबारा बनाने के लिए, पाचन तंत्र को सुधारने के लिए, हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए, फैट को दूर करने के लिए, डायबिटीज की समस्या को कंट्रोल करने के लिए, हाई ब्लड प्रेशर को क्योर करने के लिए। दोस्तों, इसके साथ साथ आपको बता दूं, जो मैंने आपको लौकी का जूस बताया है, ये लौकी का जूस हमारे हार्ट की मसल्स को मजबूत करता है। आप लौकी की सब्जी बनाकर, जूस बनाकर किसी भी तरीके से सेवन जरूर कीजिए। इसके अलावा हो सके तो दिन में एक बार लहसुन जरूर खाइए। दोस्तों, लहसुन को ब्लड थिनर कहा जाता है। इसके अंदर एलिसिन होता है जो कि हमारे खून को पतला करता है, खून को साफ करता है। इसके अलावा शरीर में आई हुई सूजन को भी दूर करता है। अगर नसों में सूजन आ चुकी है, ये उसको भी दूर करने का काम करता है। तो दोस्तों, ये जानकारी, ये इंफॉर्मेशन यहीं तक थी। आप लौकी का जूस, दालचीनी, अलसी और चौथी चीज है लहसुन, इनमें से किसी भी चीज का सेवन कीजिए और अपनी इस तकलीफ को बिल्कुल दूर कर दीजिए। वेरिकोज वेन की तकलीफ हो या नसों में वैसे ब्लॉकेज आ चुकी हो, नसों में दर्द रहता हो, तो आपके लिए ये ट्रीटमेंट काफी फायदेमंद होगा। ये जानकारी, ये इन्फॉर्मेशन यहीं तक थी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी, आपके काम की है, तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और अगर आपके कोई भी सवाल हो तो दोस्तों जरूर पूछिए, आपके हर एक सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।